Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी जो सुपर टेस्टी रेसिपी है ना, वो राजस्थान की बहुत ही फेमस रेसिपी है। वैसे तो जब हम महाकाल गए थे वहाँ पे भी ये फेमस है एक्चुअली। वहाँ पे भी जब मैंने सर्च किया था ना कि यहाँ पे क्या फेमस है, तो वहाँ पे दाल बाफला दिखा रहे थे। तो हो सकता है वहाँ पे भी हो, यूपी में भी, बट राजस्थान में भी बाटी, bafla bati ये सब बहुत फेमस है। तो चलिए आज वही बनाते हैं। तो यहाँ पे देखो मैंने गेहूं का आटा ले लिया। अब देखो मैं तो बहुत सारी यहाँ पे बना रही हूँ, इसलिए मैंने आप कप्स के हिसाब से लगाओ तो आप देखो दो कप अगर गेहूं का आटा ले रहे हो तो उसमें आधा कप सूजी और एक कप बेसन ले लो। उसके बाद उसमें हम मिलाएंगे नमक। तो नमक स्वाद अनुसार हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे, ये है बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा थोड़ा सा ना क्या करेगा, जो बाटी हैं उनको बहुत ही अंदर से सॉफ्ट बनाएगा वो। तो जब आप बाटी बनाओगे ना तो बेकिंग सोडा ज़रूर ऐड करना। इसके बाद हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी सा खुशबूदार मसाला, जो कि हमारी जो बाटी हैं उनको एकदम चार चांद लगा देगा, इतनी अच्छी खुशबू उसमें आएगी। तो इसके लिए देखिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे साबुत धनिया। तो एक मोटर पेस्टल ले लें और उसमें ही आपको सारी चीज़ें ऐड कर लेनी हैं। इसके साथ ही थोड़ी सी अजवाइन, तो डेढ़ चम्मच मैंने सूखा धनिया लिया, वहीं एक चम्मच के आसपास आप अजवाइन ले लें। उसके बाद ये ले रही हूँ मैं जीरा, तो दो चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे साबुत जीरा। अब हम क्या करेंगे, इन सबको ही हमें दरदरा सा कूट लेना है। तो दरदरा ही कूटेंगे हम, पाउडर हमें नहीं बनाना है। तो देखिए कुछ इस तरीके का हमारा ये मसाला बन गया है। तो ये बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें आ रही थी जब मैंने ये बनाया था, और बाटी का जो टेस्ट है ना वो भी बहुत बढ़ जाता है इससे। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी पाउडर, तो इससे ना कलर बहुत ही अच्छा आएगा हमारी बाटी का। अब सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो लीजिए सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छे से मिला लेनी है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा मैंने तेल दिया है, लाइक दो चम्मच के बराबर इसमें हम तेल डालेंगे। तो देखो मैंने तो क्वांटिटी जो है सारे मसालों की सब ना आप समझ लो कि पौन किलो मेरा गेहूं का आटा था उस हिसाब से ली है। बाकी आप ना जैसे आप थोड़ी बना रहे हो तो सारे मसाले कम कम यूज़ कर लें। उसके बाद मैंने एक कप यहाँ पे दही का यूज़ किया है। दही यूज़ इसलिए किया है क्योंकि हमने बेकिंग सोडा इसमें ऐड किया था। बेकिंग सोडा का जो एक रिएक्शन है वो दही के साथ बहुत ही अच्छा हो जाता है और हमारी जो बाटियाँ हैं वो बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट बनती हैं।
तो इसलिए जब भी आप बेकिंग सोडा ऐसे आटे में डाल रहे हो ना तो दही से आटा गूँथ लें, बहुत ही अच्छा सॉफ्ट आटा गूँथेगा। उसके बाद मैंने पानी ऐड करके और एक जैसे आप नॉर्मली आटा लगाते हो ना रोटी का, बस वैसे ही आपको प्रिपेयर कर लेना है। और इसके बाद हम इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे और उसके बाद हम वापस इसको गूँथ लेंगे, जिससे क्या होगा ना, हमारा जो आटा है वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम एक बार फिर से इसको गूँथ लेंगे तो आटा इक्वली सॉफ्ट हो जाएगा और बहुत ही अच्छी टेस्टी बाटियाँ बनेंगी। आटा तो जब भी आप लगाओ, चाहे किसी भी चीज़ के लिए लगाओ, भले ही आप रोटी, पराठा, पूरी किसी भी चीज़ के लिए लगा रहे हो, पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। तो अब चलिए जो हमारी बाटी हैं वो हम प्रिपेयर करेंगे। तो थोड़ा सा डो मैंने हाथ में लिया और इस तरीके से ना इसके पेड़े बनाने हैं। तो ऐसे गूँथते जाएंगे और इसके पेड़े बनाकर रेडी कर लेंगे। एक तरफ मैंने ना पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो पानी हमारा गर्म हो जाएगा ना, तो गर्म पानी में हमें इन्हें बॉईल करना है। जी हाँ, ये बाटी जो हैं वो बॉईल करके बनती हैं। बॉईल करने के बाद इनको फ्राई किया जाता है। तो bafla bati की यही खासियत है कि ये बॉईल होती हैं। नॉर्मल बाटी के जैसे आप इसको अवन में या वैसे तवे पे नहीं पकाते हो। तो पानी देखो हमारा गर्म हो चुका है। तो चलिए अभी फटाफट बाटी जो है इसमें ऐड कर देंगे। तो जितनी कैपेसिटी है हमारे बर्तन की उतनी बाटियाँ हम एक बार में डाल देंगे। और ये सारी बाटी ना जब पक जाएंगी ना तो फूल कर ऊपर आ जाएंगी, इसलिए ना बहुत ज़्यादा भर कर ना डालें और इनको थोड़ा स्पेस दें कि आप ये आराम से ना अंदर तक बॉईल हो सकें। देखिए जो बाटी हैं वो कुक हो रही हैं काफ़ी अच्छे से और साइज़ भी ना इनकी फूल जाएगी ना तो काफ़ी मतलब डबल के बराबर हो जाएगी जितनी हमने बनाई थी ना उससे। तो ये देखिए बाटियाँ जो हैं वो पककर ऊपर आ गई हैं और आपको खुद ही खुद पता चल जाएगा कैसे ये पकी हैं। एक तो इसका जो साइन है कि ये पकी हैं कि नहीं, सारी बाटियाँ जो हैं वो ऊपर आ जाती हैं। दूसरा इन पे ना थोड़े थोड़े से दाने दाने से आ जाते हैं, अगर आप देख सकते हो यहाँ पे तो हल्के हल्के ना दाने इसमें आ गए हैं। फट भी गई हैं थोड़ी सी बाटी, आप देख सकते हो। तो अंदर तक हमारी जो बॉईल किया हुआ पानी है ना वो अंदर तक गया है और अच्छे से अंदर तक ये पक चुकी हैं। तो एक बैच हमारा बन गया है। लीजिए दूसरा बैच भी हम इसमें डाल देते हैं ताकि वो भी अच्छे से बॉईल हो जाए। फिर सारी बाटियों को हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे और इनको काट लेंगे।
तो ये देखिए मैं आपको काट कर बताती हूँ कि बाटी जो है वो कैसी लग रही है। देखिए काफ़ी अच्छे से ये पक चुकी है। तो इस तरीके से मैं इसके पीसेस कर लूँगी क्योंकि अभी हमें इन्हें घी में फ्राई करना है। तेल में करना चाहो तो तेल में कर सकते हो, बट बाटी का जो मज़ा है ना वो घी के साथ ही आता है। तो घी में इनको फ्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो मेरे घर में तो ये बाटियाँ सबको ही बहुत पसंद आती हैं, बच्चों को स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। तो ये लीजिए सारी बाटी जो हैं हमने काट ली हैं। तो चलिए अभी फटाफट से घी में इनको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने घी डाल दिया है गर्म होने के लिए और हमारा घी जो है वो गर्म हो चुका है। तो इसमें मैं डाल दूँगी ये कटी हुई बाटियाँ। तो काट कर इसलिए फ्राई कर रहे हैं ताकि अंदर तक घी इसमें जाए और बाटियाँ जो हैं वो कुरकुरी कुरकुरी सी फ्राई हों। ये बाटियाँ कुरकुरी इतनी टेस्टी लगती हैं कि आपको इसके साथ दाल की ही ज़रूरत नहीं है कि आप दाल के साथ ही खाओ। आप इसको दही के साथ, चाय के साथ, चाय के साथ भी स्नैक्स के रूप में बहुत अच्छी लगेंगी। तो आप स्नैक्स में भी इसको बना सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको एक प्रॉपर मील ही बनाना है इसके साथ। जी नहीं, ये बहुत ही टेस्टी सी कुरकुरी सी बाटी बहुत टेस्टी लगती है। ऐसा लगता है जैसे आप you know कोई स्नैक्स खा रहे हो। ये लीजिए हमारी बाटियाँ जो हैं वो टेस्टी टेस्टी यहाँ पे फ्राई हो चुकी हैं। तो ऐसे ही हम सारी बाटी को जो है फ्राई कर लेंगे। तो मैंने तो यहाँ पे देखो दाल भी बनाई थी, दाल के साथ इनको सर्व किया था। बाकी आप अपने हिसाब से राजस्थान में कढ़ी के साथ भी बाटी बनाई जाती है और जो राजस्थानी वाइट कढ़ी है उसकी भी रेसिपी मैंने आप अपने चैनल पे डाल रखी है, आप चेक कर सकते हो। मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूँगी, आप देखना, बहुत ही टेस्टी सी वो कढ़ी बनती है। और ये लीजिए हमारी बाटियाँ जो हैं बिल्कुल फ्राई होकर रेडी हो चुकी हैं। तो इनको मैंने सर्व किया दाल के साथ। आप जिसके साथ भी सर्व करना चाहो उसके साथ आप इन्हें सर्व कर सकते हो। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि ऐसी ही टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ आप तक पहुंचती रहें। मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और इन्जॉय करें इन टेस्टी टेस्टी दाल बाफला को और मुझे फॉलो करें। Thank you, bye bye.